dot com domain के लिए जो है वो मैं यहाँ पे चार कंपनीज़ की प्राइसिंग आपके सामने कंपैरिजन करने वाला हूँ, GoDaddy, Namecheap, Big Rock dot in and Hostinger. तो frankly speaking and coming to the point, जो सबसे सस्ता है वो है Hostinger dot com for short term period, और जो सबसे आ, सस्ता है in long term that is big rock dot in for the long term. तो यहाँ पे मैं जो है वो आपको एक कंपैरिजन दिखाता हूँ फॉर let us suppose कि वन ईयर के लिए। तो वन ईयर के लिए अगर आप प्राइसेस देखेंगे तो होस्टिंगर से स्टार्ट करते हैं। वन ईयर की प्राइसिंग अराउंड एट हंड्रेड रुपीज़। वहीं अगर आप बिग रॉक में आओगे तो वन ईयर की प्राइसिंग आपको nine hundred nine rupees and Namecheap में वन ईयर की pricing eight hundred fifty one and GoDaddy में आओगे तो नाइन हंड्रेड फोर्टी नाइन। तो सबसे महंगा जो है वो आपको GoDaddy पड़ रहा है वन ईयर के लिए, और जो सबसे सस्ता है वो आपके लिए होस्टिंगर पड़ रहा है। अगर वहीं जो है वो तीन साल की बात करें तो होस्टिंगर में आप देखोगे कि तीन साल का ऑप्शन रहता है। तो तीन साल में अगर आप प्राइसिंग देखोगे तो GoDaddy का मैं तीन साल कर दे रहा हूँ। अब यहाँ से स्टार्ट करते हैं कि GoDaddy होस्टिंगर से आप देखोगे तो अराउंड जो है वो टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड के आसपास पड़ रही है। यहीं पे अगर आप जो है वो बिग रॉक में देखोगे तो थ्री इयर्स के लिए अराउंड टू थाउजेंड सेवन हंड्रेड पड़ रही है, और नेम चीप में देखोगे तो थ्री इयर्स के लिए around three thousand one hundred sixty six and इसमें देखोगे तो two thousand six hundred ninety five hundred ninety nine. तो इसमें भी आप सस्ता सबसे देखोगे कि GoDaddy होस्टिंगर की ही जो है वो सबसे सस्ता पड़ रही है, तो आप जो है वो इसे ले सकते हो। लेकिन अगर मैं लॉन्ग टर्म की बात करूँ तो लॉन्ग टर्म में जो है वो आपके लिए सबसे अच्छा जो है वो बिग रॉक होगा। अगर आप देखोगे कि दस या दस साल के लिए आपको जो है वो यहाँ पे प्राइसेस कितनी दिखाई दे रही है, eight thousand nine hundred fifty, eight thousand nine hundred five hundred ninety. और वहीं अगर आप जो है वो GoDaddy का देखोगे तो ये जो है वो दस साल में आपको लगभग जो है वो इलेवन थाउजेंड रुपीज़ ले रही है। तो एक जगह कहाँ पे आप आपसे जो है वो यहाँ पे आप देखोगे कि यहाँ पे आपको जो है वो eight thousand five hundred ninety rupees यहाँ पे देने पड़ रहे हैं। और वहीं जो है वो अगर आप GoDaddy में देखोगे तो एक जगह आपको जो है वो eleven thousand six hundred ninety two देने को पड़ रहे हैं। तो आप डिसाइड कर सकते हो कि आपको लॉन्ग टर्म में अगर चाहिए तो आप जो है वो बिग रॉक में जाओ, अगर आपको शॉर्ट टर्म में चाहिए तो आप होस्टिंगर में जाओ वन टू थ्री इयर्स के लिए। और अगर आपको जो है वो पैसे मीन्स आपके पास अच्छे खासे हैं तो आप GoDaddy से भी जो है वो परचेज़ कर सकते हो।